दोस्तों welcome to my YouTube channel. मेरा youtube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे Current account के बारे में, इंडिविजुअल Current account और बिजनेस Current account के बारे में। मतलब Visa के लिए कौन सा अकाउंट, कौन सा Current account is appropriate, कौन सा Current account चाहिए Visa के लिए। जब Visa अप्लाई करेंगे किसी भी कंट्री का tourist visa अप्लाई करने के लिए कौन सा अकाउंट आपको चाहिए, उसी Current account के बारे में आज हम बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जो नया व्यूअर्स है मेरे चैनल में, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों Current account के बारे में जो आज मैं जो आप लोगों को बताना, बताना चाहता हूँ या जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मैं देना चाहता हूँ, इससे पहले ये इन्फॉर्मेशन आपको YouTube में किसी भी वीडियो में नहीं मिलेगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। Current account जो होते हैं वो दो तरह का Current account होते हैं। एक होते हैं इंडिविजुअल Current account और दूसरा होता है बिजनेस Current account. तो दोस्तों ये दो तरह का Current account के बारे में आज हम बात करेंगे। टू टाइप्स जो Current account होते हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। पहला जो Current account है वो है इंडिविजुअल Current account, और इसके साथ हम जानेंगे ये इंडिविजुअल Current account आपके tourist visa के लिए ये चलेगा या नहीं चलेगा, मतलब अप्रोप्रिएट है या नहीं है ये जो इंडिविजुअल Current account होते हैं। और दूसरा जो है वो है बिजनेस Current account. तो कौन सा Current account आपके tourist visa के लिए अप्रोप्रिएट है, तो उसी के बारे में आज हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों पहला जो अकाउंट होते हैं वो होते हैं इंडिविजुअल Current account. ये इंडिविजुअल Current account क्या होते हैं? आप जब अपना डॉक्यूमेंट्स, अपना जो केवाईसी होते हैं, आपका voter card, Aadhaar card, PAN card से आप जब कोई Current account खुलवाते हो किसी भी अकाउंट बैंक में, वो होते हैं इंडिविजुअल Current account. मतलब वो Current account सिर्फ आपका नाम पर ही होते हैं, उसमें आपका कोई बिजनेस रजिस्ट्रेशन का प्रूफ नहीं लगता है। वो होते हैं आपका इंडिविजुअल Current account, वो आपका नाम पे खोला जाता है। मतलब जैसे कि मेरा नाम है संजय विश्वास, तो मैं अगर चाहता हूँ तो मेरे नाम पे कोई भी एक इंडिविजुअल Current account किसी भी बैंक में खोल सकता हूँ। इसके लिए मुझे कोई बिजनेस डॉक्यूमेंट्स का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कोई बिजनेस प्रूफ देना नहीं पड़ेगा। लेकिन दोस्तों ये जो इंडिविजुअल Current account है, ये अगर ये Current account का स्टेटमेंट हम Visa file के साथ सबमिट करेंगे तो इसमें Visa का रेशियो कितना रहेगा, तो मेरा हिसाब से दोस्तों ये जो इंडिविजुअल Current account होता है ये आप बिल्कुल मत डलिएगा, आपका इसका स्टेटमेंट आप बिल्कुल मत डलिएगा आपका Visa file के साथ, क्योंकि ये इंडिविजुअल Current account बिल्कुल नहीं चलेगा आपका Visa file के साथ। आपको चाहिए बिजनेस रजिस्ट्रेशन Current account, मतलब बिजनेस Current account आपको चाहिए। जो Current account आप जब किसी भी बैंक में ओपन करोगे, कोई भी हो, चाहे वो नेशनलाइज्ड हो, चाहे वो प्राइवेट बैंक हो, जो भी बैंक, किसी भी बैंक में आप वो Current account ओपन कर सकते हो। लेकिन वो Current account ओपन करने के लिए आपको अपना बिजनेस प्रूफ देना मैंडेटरी है। मतलब बिजनेस प्रूफ के बगैर वो Current account नहीं खुलेगा। जैसे कि मेरा जो Current account है, मेरा पर्सनल जो बिजनेस है उसका नाम है बर्निनी एंटरप्राइज। तो मेरा जो Current account है, आप मैं आप लोग मैं देख रहा हूँ, मेरा Current account का चेक आपको देखा रहा हूँ, तो ये बर्निनी एंटरप्राइज नाम पे ही खुला खुला है। मतलब आप लोगों का जो बिजनेस का प्रूफ होगा उसी बिजनेस प्रूफ के जरिए जो अकाउंट खोला जाएगा वही होता है बिजनेस Current account. और आपका tourist visa के लिए ये Current account ही चाहिए। आपका जो बिजनेस Current account होता है tourist visa के लिए ये बिजनेस Current account ही चाहिए, कोई इंडिविजुअल Current account नहीं चलता है। आप तो आप सबमिट कर सकते हो इंडिविजुअल Current account, लेकिन इसमें आपका Visa आने का चांस बहुत ही कम होता है। तो बहुत सवाल मेरे पास आते थे कि सर मैं अपना इंडिविजुअल Current account खोल लिया हो, इसमें Visa आने का कितना चांसेस होते हैं। तो मैं बोलूँगा दोस्तों इसमें चांसेस बहुत कम होते हैं अगर आप इंडिविजुअल Current account सबमिट करते हो। मैं बोलूँगा अगर आप एक बिज़नेस ओनर हो, आपके पास बिज़नेस का प्रूफ है, तो आप अपना ज़रूर बिज़नेस का प्रूफ साथ में लगाइए और उसका जो Current account है, बिज़नेस प्रूफ देने के बाद जो Current account आपने खुला है वही Current account आप Visa file के साथ सबमिट कीजिए। दूसरा इंडिविजुअल Current account नहीं चलेगा। दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है, अगर आपके पास बिजनेस Current account है तो आप अपना Visa file के साथ अपना बिजनेस Current account ही डालिए। आपका इंडिविजुअल Current account है अकाउंट है तो वो आप बिल्कुल मत डालिएगा, क्योंकि business current account visa file के लिए Visa file के साथ आपका बिजनेस Current account ही चाहिए, आपका इंडिविजुअल Current account नहीं चलता है। बहुत सारा सवाल मेरे पास आए थे बहुत दिनों से, बहुत आदमी, बहुत मेरा जो क्लाइंट है वो मुझे पूछते हैं कि सर Visa के लिए कौन सा Current account is best. तो मैं बोलता हूँ ब्रदर, Visa के लिए आपका जो बिजनेस Current account होते हैं वही बेस्ट होते हैं, कोई इंडिविजुअल Current account visa के लिए नहीं चलता है। तो दोस्तों आज के लिए ये वीडियो इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो एक डिसलाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और दोनों ही केस में मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाय बाय, thank you.